दो हज़ार अठारह की माने तो बेहतरीन कमाल की फिल्मों में से एक है ये मलयालम फिल्म ई मा याओ और English name R I P R I P. Director Lijo Jose Pellissery. I M D B rating eight point three. दोस्तों, कहानी में हीरो हीरोइन को तो आपने मेन रोल में कई दफा देखा होगा, और अगर ये कहा जाए कि इस कहानी का हीरो मौत यानी डेथ है तो आप क्या सोचेंगे? एक ऐसा अंतिम संस्कार जो आपने इससे पहले देखी तो होगी मगर इस नजरिए से नहीं देखी होगी। कैसे घटनाक्रम होती है और कैसे मनुष्य का स्वभाव सामने आता है, और मूवी के अंत की कुछ घड़ियां आप सभी को चुप करा देंगी। ईमा याओ यानी मरे इंसान के कान में कहे जाने वाले शब्द। ज्यादा देरी ना करते हुए सुनते हैं, लेकिन उससे पहले इस चैनल और मेरे सेकंड चैनल को पक्के से सब्सक्राइब कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ ही लाइक, कमेंट्स और movies tribe को सुनते रहे। कहानी के शुरू में एक अर्थी को गुजरते हुए दिखाया जा रहा है, जो शायद ववाचन नाम के एक आदमी सपना देख रहा है। थोड़ी देर में एर्नाकुलम के चेलानाम नाम के मछुआरे गांव में दो आदमी समंदर किनारे मिलने आते हैं। उनका समय और मिलने की तारीख बहुत पहले से ही तय थी। चारों ओर कौवे शोर करने लगे। उन्हें अभी सही वक्त का इंतजार करना है, तो दोनों ताश खेलने बैठ जाते हैं। ववाचन कई कई दिनों तक घर से बाहर रहता है। दो बोतलें शराब, कुछ नकदी पैसे और एक बतख लेकर आज शाम उसे बस से उतरता देख उसी गांव के चावरों ने कहा, तेरी बेटी का चक्कर किसी के साथ चल रहा है, पूरा गांव जानता है। ववाचन को गुस्सा आ गया और कहा सुनी में उसने उसे एक घूसा जमा दिया। वो जमीन पे आ गिरा। फिर ववाचन अपना झोला उठाकर घर की तरफ चल पड़ा। इधर घर पहुंचते ही उसकी बीवी पेनम्मा ने गुस्सा करना शुरू कर दिया। महीनों बाहर रहता है, कोई अता पता नहीं मर गया कि जिंदा है। ववाचन ने हंसकर उसे झोला थमाया और कहा, आज बतख खाने का बड़ा मन है। घर पे पेनम्मा के अलावा छोटी बेटी निसा, बेटा एशी और उसकी पत्नी साबेत रहते हैं। अब खाना बनाते हुए पेनम्मा ने बहू से अपनी चिंता जताई। आज पैंतीस साल हो गए हैं हमारी शादी को, लेकिन इनके पैर घर पे टिकते ही नहीं। पूरी जिंदगी बाहर ही गुजार दी। ये नहीं कि अब उम्र हो गई है, घर पे रहे। साबेत बोली, माँ तुम चिंता मत करो, मेरे पास एक इलाज है इसका। बाहर बैठा ववाचन अपने ही मन में कुछ बड़बड़ा रहा है। तभी निसा उसे चाय देने आई। उसे अंदर ही अंदर आज शाम में हुई वाक्य की चिंता तो सता रही है, पर वो अपनी जवान बेटी से कैसे पूछे। इतने में उनका बेटा एशी ठेके से शराब लेकर आ पहुंचा। पिता को इतने दिनों बाद अचानक घर के सामने बैठा देख पहले तो वो थोड़ा नाराज हुआ। उसे भी आज बस स्टैंड में हुई बाबा के झगड़े की बात पता चली। आज ववाचन बड़ा चुपचाप है। एशी ने कितना कुछ कहा पर फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। फिर एशी दारू, पानी और एक ग्लास लेकर बाबा के साथ बैठ गया और दोनों पीने लगे।
आज ववाचन को सालों पहले अपने पिता का अंतिम संस्कार याद आ गया। एशी जानते हो, इतना शानदार धूमधाम से मनाया गया था उनका अंतिम संस्कार। आज तक पूरे गांव में वैसा दिन नहीं मनाया गया। पूरा गांव देखता रह गया। ढोल ताशे थे, गाने के लिए अलग से लोगों को बुलाया गया था, चर्च से फादर थे, देखने वालों को भी मरने की चाह हो जाए। एशी बोला, बाबा आप चिंता मत करो, मैं आपका अंतिम संस्कार इससे भी ज्यादा धूमधाम से करूंगा। उसमें मोर के पंख होंगे, आतिशबाजी होगी। ये सुनकर ववाचन जोर से हंसता हुआ खांसने लगा। एशी बोला, मैं मजाक नहीं कर रहा, सच। फर्स्ट क्लास कॉफिन होगा, सोने का क्रॉस होगा, फर्स्ट क्लास म्यूजिक बैंड, अठारह लोगों की परेड, क्रॉस में हाथ पकड़े हुए। सच्ची तू करेगा ये सब? जा अंदर से मेरा थैला लेकर आ। थैले से उसने कागज में मुड़े कुछ रुपए उसे दिए और बोला, इससे मेरा अंतिम संस्कार का खर्चा उठ जाएगा ना? एशी जोर से हंसता हुआ बोला, अरे ये नोट तो नोटबंदी के समय से चलना बंद हो गया है। क्या बाबा, ये अब किसी काम के नहीं। ववाचन को चिंता में देख एशी बोला, मैं हूं ना आपका बेटा, पूरी दुनिया देखेगी, ऐसी तैयारी करूंगा। थोड़ी देर बाद ववाचन झाड़ियों में पेशाब करने गया। अचानक से हवाएं और तेज चलने लगी। वहीं खड़े खड़े ऊपर ताकते हुए वो बातें करने लगा, जैसे कोई पेड़ पर बैठा हो। यहाँ अंदर माँ और बीवी को बाबा के खाने में कुछ मिलाते हुए एशी ने पकड़ लिया। वो कोई दवा मिला रहे थे ताकि ववाचन के पांव कुछ दिन घर पर टिके, पर एशी ने उन्हें ऐसा करने नहीं दिया। अब वो बाहर आकर देखा तो ववाचन नमस्कार मुद्रा में बैठा है। अरे बाबा, ये क्या कर रहे हो? कौन है वहाँ? वो वहाँ है ना, कहकर ववाचन बुदबुदाने लगा। मौसम खराब हो रहा है, कोई आंधी आने वाली है। अब पीकर मस्त ववाचन घर के द्वार पर खड़ा नाचने गाने लगा। कभी उसका एक पाँव घर के अंदर होता, कभी बाहर। पता नहीं क्यों आज आंगन की ट्यूबलाइट बार बार जल बुझ रही है, जैसे प्राण निकलने को फड़फड़ा रही हो। इतने में एशी को लाजर का फोन आया। बात करने वो थोड़ा दूर गया। लाजर के साथ उसके पुराने पैसों के हिसाब किताब को लेकर झगड़ा चल रहा है कि अचानक उसकी माँ बहनों के रोने चिल्लाने की आवाज आने लगी। एशी दौड़कर अंदर गया तो देखा ववाचन जमीन पर मरा पड़ा है। लगता है गिरने की वजह से सर फट गया है। उसकी माँ छाती पीट पीट कर रोने लगी। बहू लोगों के दरवाजे पीट पीट कर इकट्ठा करने लगी। जल्द ही पूरा मोहल्ला उनके घर में जमा हो गया। इधर एशी सर पकड़े जमीन पर बैठ गया। वो समझ नहीं पा रहा कि आखिर ये हुआ क्या। अभी तो बाबा से वो बातें कर रहा था। उसने बाहर जाकर कई बार पानी की झपटी मुंह हाथ पे मारी और अपने दोस्त अय्यपन को फोन लगाया। यहाँ बाहर लोग बातें कर रहे हैं, ववाचन की मौत इस तरह होना जरूर इसमें कोई ना कोई रहस्य है। शाम को तो वो भला चंगा था, फिर चावरों से उसकी लड़ाई हुई और एशी भी तो अपने बाप पर महीनों गायब रहने के लिए गाली दे रहा था, और इस सब के बीच वो अचानक मर गया। कैसे? अंतिम संस्कार शुरू करने से पहले डॉक्टर को बुलाना होगा जो इसे मरा घोषित करेंगे।
अब दो लोग डॉक्टर बुलाने घर पहुंचे, लेकिन डॉक्टर पीकर सो रहे हैं। कल आना कहकर उनकी बीवी ने एक नर्स के पास भेज दिया। यहाँ नर्स भी इतनी रात वहां जाने से आनाकानी करने लगी, पर जब सुना डॉक्टर साहब का ऑर्डर है तो उसे जाना ही पड़ा। यहाँ अय्यप्पन एशी के साथ मिलकर सारे बंदोबस्त करने में जुट गया। उसे ववाचन के भाई का फोन आया। वो इस बात से नाराज है कि उसे नहीं बुलाया गया। अय्यप्पन बोला, ये कोई शादी नहीं जो इनविटेशन की जरूरत है, तुम्हारा भाई मरा है, जब मर्जी आ जाओ। फिर अय्यप्पन एशी से पूछा, पट्टनी गांव के लोगों को भी खबर करते? जिस पे एशी ने मना किया, उनके आने से बात बिगड़ सकती है। इतने में नर्स पहुंची। उसे देखते ही इतनी देर से चुप बैठी पेनम्मा फिर से दहाड़े मारकर रोने लगी। नर्स ने ववाचन के सर का घाव देखा, फिर थोड़ी पूछताछ की और बोली, मैं इसे मरा घोषित नहीं कर सकती, कुछ तो गड़बड़ है, कल डॉक्टर आकर ही इसका फैसला करेंगे। वही दो लोग अब फादर को बुलाने पहुंचे, जो जासूस की किताबें पढ़ने का शौकीन है और इस वक्त भी उसके हाथों में एक किताब है। दो लोगों में से एक वही लाजर है जिससे पैसों के लिए एशी से अनबन चल रही है। उसने कहा, फादर ये कोई सामान्य मौत नहीं लगती मुझे तो, लोचा है बहुत बड़ा। आज शाम ही उसकी चावरे से लड़ाई हुई थी। फिर जब एशी को मैंने ये बात बताई तो वो गुस्से में घर गया। ऊपर से उसकी बीवी पन्नामा भी उसे खुश नहीं है। वो महीनों बाहर जो रहता है, उसका बस चले तो उसे घर में ही ना घुसने दे। तभी दूसरे आदमी ने कहा, फादर ये सब झूठ है, उसकी गिरकर मौत हुई है। मगर फादर होते हुए भी उसका मन सुनी सुनाई खबरों की तरफ ज्यादा है। फादर ने कल सुबह आऊंगा कहा और जब दोनों बाहर निकले तो वो छुप कर उनकी बातें सुनने लगा। यहाँ एशी अपने बाबा की तरह कुछ बड़बड़ा रहा है, थोड़ा चुप चुप खोया खोया सा है। अय्यप्पन के पूछने पर वो बोला, मरने से पहले बाबा की एक ही इच्छा थी कि उनका अंतिम संस्कार धूमधाम से हो, मगर वो ऐसे चले जाएंगे किसे पता था। अभी तो मेरे पास कुछ नकदी भी नहीं। अय्यप्पन बोला, घर में कुछ सोना वगैरह है तो ले आओ, उसे गिरवी रखकर कुछ पैसों का इंतजाम हो सकता है। एशी अपनी पत्नी साबेत से सोने का चेन मांगने गया। मना करने पे वो बोला, मैं बाहर बता दूंगा कि तुम लोग बाबा के खाने में कुछ मिला रहे थे। वो डर गई और उसने हार उतार कर दे दिया। दोनों दोस्त पैसों का इंतजाम करने निकल गए। अब नर्स ने जैसे ही ववाचन का मुंह बांधा, अचानक तेज हवा चली और सारी मोमबत्तियां बुझ गई। थोड़ी देर में चावरो भी उसके घर आया और बोला, आज ही मुझसे लड़ा था, पर अब देखो बेचारे को, मैंने इसे माफ किया। और बाहर जाकर उसने लजार से कहा, जब ये शाम को आया था मैंने कहा था कि इसकी बेटी का चक्कर चल रहा है, शायद घर आकर कुछ कहा सुनी हुई होगी, और उसके पास नोटों की गड्डी भी तो थी। जमाना खराब है, भगवान जाने क्या हुआ होगा। ववाचन की छोटी बेटी निशा का एक बॉयफ्रेंड भी है जो खिड़की से निशा को झांक रहा है। निशा बाहर आई और बाबा की हुई मौत पर उसके गले मिलकर रोने लगी, लेकिन वो तो कुछ और ही समझकर उससे गले लग रहा है। गुस्से में निशा उसे वहीं छोड़ अंदर चली गई।
इधर फादर ने कहा था कि वो कल आएगा, मगर रात को ही टॉर्च लिए वो पहले तो ववाचन के घर के आसपास मंडरा रहा है कि शायद उसकी जासूसी को हवा मिले। रास्ते में उसे नर्स दिखी जिसने उसके शक को और हवा दे दी। अब वो अंदर दाखिल हुआ और उसे देखते ही इतनी देर से चुप बैठी पेनम्मा फिर से जोर जोर से रोने लगी। फादर इधर उधर को सुराग ढूंढते हुए आधे मन से मंत्र पढ़कर चला गया। अब एशी कॉफिन खरीदने पहुंचा। पहले तो उसे सस्ते वाले दिखाए गए, लेकिन उसका मन नहीं मान रहा। उसने बाबा से वादा किया था, सबसे आलीशान कॉफिन दिलवाऊंगा जिसमें बड़ा सा सुनहरा रंग का क्रॉस बना होगा। एशी का मन जानकर कॉफिन बेचने वाला भी कहने लगा, हाँ इस पे तो कभी कीड़े नहीं लगेंगे, पांच साल तक शरीर को कुछ नहीं होगा। अय्यपन के लाख मना करने पर भी वो सबसे महंगा वाला खरीद लाया। अब वो बैंड वाले से बात करने गया जो गांव में ही रहता है और एशी की बहन को पसंद करता है, पर एशी ने उसका रिश्ता ठुकरा दिया था। पर वो अभी तक निशा को पसंद करता है और इसी वजह से वो मुफ्त में बैंड बजाएगा, लेकिन उसकी शहनाई जरा टूटी हुई है। मगर एशी को थोड़ा अच्छा बैंड वाला चाहिए था। खैर पैसे कम है तो इसी से काम चलाना पड़ेगा। इधर घर पे साबित अपनी पड़ोस की सहेली को बुलाकर कहती है, कल ना मेरे मायके वाले आने वाले हैं, ऐसे खाली गला रहूंगी तो वो क्या सोचेंगे, कुछ दिनों के लिए तेरा मंगलसूत्र उधार दे दे मुझे। अब यहाँ गाड़ी पे बंधा कॉफिन जब घर आया तो लोग और बात बनाने लगे, इतने पैसे कहाँ से लाया होगा ये एशी। और इधर फादर ने पुलिस को फोन करके बता दिया कि ववाचन की मौत एक मर्डर है, बहुत गड़बड़ है, मुझे लोगों से पता चला है, जरा इसकी तहकीकात करवाओ। पुलिस कल सुबह आता हूँ कहकर सो गया। सुबह हो गई। समंदर किनारे रेत पर साइमन सो रहा है। उसका कुत्ता भी बगल में लेटा है। वो कब्रिस्तान में गड्ढा खोदने का काम करता है। अचानक वो उठा और समंदर की तरफ प्रार्थना की मुद्रा में बैठ गया। वहां से गुजर रहे चर्च के लोग आपस में बात करने लगे, लगता है इसने सुबह सुबह ही चढ़ा ली। फिर उन्होंने पूछा, क्यों साइमन, कौन दिखा? वो बोला, मालूम नहीं चल रहा, फरिश्ता है या शैतान। <laughs> वो बाद में पता लगा लेना, पहले जाकर ववाचन के कब्र खोद। अब वही दोनों ववाचन के घर प्रार्थना करने गए तो बगल में सो रही पेनम्मा उन्हें देखते ही रोना शुरू कर दिया। इधर मौसम बिगड़ रहा है, इसलिए साइमन अपने काम में लग गया। चारू ने आके उसे एक देसी थर्रे की बोतल दी और कहा, ऐसा कब्र खोदना जैसे खुद के लिए खोदी हो। वो हंसकर बोला, चिंता मत करो, आज तक की सबसे बढ़िया कब्र खोदूंगा। यहाँ कल रात बतख का गोश्त किसी ने नहीं खाया था। जैसे ही वो खाने की तैयारी करने लगे, साबेत के मायके वाले पहुंच गए और साथ ही फिर से पेनम्मा, साबेत और निशा जोर जोर से रोने लगे। थोड़ी देर बाद बाहर जाकर साबेत की माँ ने कहा, तुम्हारे गले का चेन कहाँ गया जो हमने इतनी मेहनत से शादी में दिया था, और कानाफूसी करने लगे।
सबने एशी से कहा, फादर से जल्दी बात कर, अंतिम संस्कार का वक्त पूछ, घर में मृत शरीर नहीं रख सकते। वो तुरंत चर्च गया फादर को अंतिम संस्कार के रस्म के लिए बुलाने। हाँ हाँ तुम लोग चलो, मैं आता हूँ। मगर उसके जाते ही उसने पुलिस को फोन कर फिर से ववाचन के केस के बारे में पूछा। पुलिस परिवार की तरफ से कोई शिकायत नहीं दर्ज होने के कारण चुपचाप बैठी है। एशी बाहर निकला, तेज बारिश होने लगी और देखा साइमन तो अपने ही खोदे कब्र में मरा पड़ा है। इधर एशी के घर बैंड वाले भी आ पहुंचे। ववाचन को चर्च ले जाने का समय हो चुका है। भीड़ को देखकर पेन्नम्मा और घर की बाकी दो औरतें बिना आंसू की सुबह से चीख चीख कर रो रही है। एक तो तेज बारिश हो रही है और साथ टूटी शहनाई से अजीब से सुर निकल रहे हैं। ऊपर से जल्दबाजी में ववाचन की कॉफिन निकालते वक्त वो नीचे से टूट गई। लोग का एशी को भला बुरा कहना शुरू हो गया। कितनी बेकार चीज लाया है ये, इसे तो दुकानदार ने बेवकूफ बना दिया। बेचारे एशी के इतने पैसे पानी में चले गए। वो पीछे खड़ा सब सुन रहा है। फिर जैसे तैसे सबने मिलकर ववाचन को कॉफिन पे डालकर नीचे रखा। डॉक्टर भी सुबह आकर मृत घोषित कर गया। अब बस फादर के आने का इंतजार है। सब ठीक हो ही रहा था कि इतने में एक औरत ववाचन के शव के पास आकर जोर जोर से रोने लगी और उसे अपना पति कह रही है। वो पटनी गांव से आई है, जिसे बुलाने के बारे में पहले ही अय्यप्पन ने एशी को कहा था। दरअसल ववाचन की दूसरी पत्नी है। ये बात गांव में सबको मालूम है। इसी वजह से वो ज्यादा दिनों तक घर पर नहीं टिकता। यहाँ तक कि एशी पेनम्मा को भी मालूम है। दूसरे परिवार के आते ही ववाचन के दोनों बीवियां और उनके बच्चे आपस में लड़ने लगे, गाली गलौज करने लगे। दूसरी पत्नी और बेटे ने आरोप लगाया कि हमें बिना बताए मेरे ही पति को दफनाने जा रहे थे, इन्हीं माँ बेटे ने मिलकर इन्हें मारा है। तब तक फादर भी आ गया और उसे ववाचन के सर का चोट दिखाकर कहने लगी, खून हुआ है मेरे पति का। फादर जो पहले से ही इस फिराक में है बोला, जब तक पोस्टमार्टम नहीं होता मैं इसे दफनाने की इजाजत तो नहीं दे सकता। अय्यप्पन ने बात संभालने की कोशिश की, फादर सारी तैयारियां हो चुकी है, ये बस एक दुर्घटना थी। पर फादर टस से मस नहीं हुआ। इतनी देर से चुप खड़ा एशी को गुस्सा आ गया और उसने फादर को वही एक थप्पड़ मारा। गुस्से में फादर बोला, मैं भी देखता हूँ अब तू कैसे अपने बाप को चर्च में दफनाता है। उसके चले जाने के बाद सब एशी को कहने लगे, ये तुमने क्या किया? ऊपर से उसकी माँ अब भी गला फाड़ फाड़ कर रो रही है। यहाँ शुरुआत में दो लोग जो ताश खेल रहे थे अभी तक खेल ही रहे हैं और खेल के बीच में हैं। एक ने कहा, सब गड़बड़ लग रहा है। दूसरा बोला, पहले सब गड़बड़ ही होता है, बाद में सही होगा, और हंसने लगे। फादर चर्च वापस आया। खुदाई करने वाला साइमन का बेटा आया हुआ है। फादर ने कह दिया, साइमन की खुदाई की गई कब्र में ही आज उसे दफना देंगे। लोग एक दूसरे का मुंह ताकने लगे क्योंकि वो तो विवाचन के लिए थी। इतने में अय्यप्पन वहां पहुंचा। उसने फादर को मनाने की बहुत कोशिश की, मगर उसने एक ना सुनी। बोला, अब जो पुलिस कहेगी तभी कुछ होगा, और साइमन की पानी से भरे कब्र में उसका कॉफिन उतार दिया।
अब अय्यपन पुलिस को ले आया। डॉक्टर से पूछताछ पे पता चला कि ववाचन को दिल की बीमारी थी। उसे दो महीने पहले ही ऑपरेशन के लिए बोला गया था, लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया और सर की चोट इतनी गहरी नहीं है कि मौत हो जाए, दिल के दौरे की वजह से मरा है। पुलिस बोला, मुझे भी यही लगता है, पर पता नहीं क्यों फादर इसे कत्ल करार देने में तुला हुआ है। यहाँ एक गुत्थी तो सुलझ गई, मगर चर्च में दफनाने के मामले में पुलिस कुछ नहीं कर सकती, उन्हें ये खुद देखना होगा। अब सारे गांव वाले खून से हटकर नई बातें करने लग गए कि कहाँ गाड़ेंगे मुर्दे को, फादर ने तो मना कर दिया है, वगैरह वगैरह। सब सुन रहा एशी घर के अंदर गया। उसके दिमाग में ववाचन की आखिरी बातें घूम रही है।
एशी जानते हो जानते हो शानदार उनका अंतिम संस्कार।
इतना शानदार शानदार से धूमधाम से मनाया गया था उनका अंतिम संस्कार। आज तक आज तक पूरा गांव वैसा दिन वैसा दिन नहीं मनाया।
आज तक पूरा गांव में वैसा दिन नहीं मनाया गया।
पूरा गांव पूरा गांव देखता रह गया।
पूरा गांव देखता रह गया।
ढोल ताशे ढोल ताशे के लिए गाने के लिए अलग से लोगों को बुलाया गया था।
ढोल ताशे ढोल ताशे गाने के लिए अलग से लोगों को बुलाया गया था। चर्च से फादर देखने वालों देखने वालों को भी मरने की चाह।
चर्च से फादर देखने वालों देखने वालों को भी मरने की चाह हो जाए। एशी ने कुल्हाड़ी उठाई और आंगन में मिट्टी की खुदाई करने लगा। उसकी माँ, बहन, बीवी और बाकी लोग ऐसा करने से रोकने लगे। उनके पास रोने के अलावा तो कोई काम नहीं। एशी आपे से बाहर हो गया। सबसे पहले उसने घर की औरतों को पकड़कर अंदर बंद किया और फिर तमाशा बने लोगों को खदेड़ने लगा। अभी भी लोग कह रहे हैं, एशी पागल हो गया है, इसे बेहोशी की सुई लगाओ कोई, इसने फादर को मारा है और पता नहीं क्या क्या करेगा। काम में हाथ बटाने वाला तो कोई नहीं, सिर्फ बातें बना सकते हैं। एशी ने अकेले ही गड्ढा खोदा और ववाचन के मृत शरीर के पास जाकर रोते हुए बोला, बाबा मैं आपके लिए कुछ नहीं कर सका, ना दुनिया की सबसे अच्छी कॉफिन ला पाया, ना बैंड वाला, ना अठारह लोगों की परेड, चांदी का क्रॉस पकड़े, ना मोर के पंख, ना आतिशबाजी और ना ही फादर का मंत्र उच्चारण। मैं अपना वादा पूरा नहीं कर सका बाबा, कहते हुए ववाचन का माथा चूमकर वो रोने लगा। सब लोग बुत बने खड़े हैं। शव उठाकर एशी ने वही घर के आंगन में उनकी कब्र बना दी और उस पर लकड़ी का क्रॉस लगा दिया और घंटों वहीं बैठे रोता रहा। अंत में वही दो लोग जो ताश खेल रहे थे, उनके पत्ते बिखरे पड़े हैं क्योंकि असल खेल खत्म हो चुका है और बाहर साइमन का कुत्ता भी मरा पड़ा है। दो तरफ से लालटेन पकड़े कुछ लोग नाव से उन्हें लेने आ रहे हैं और किनारे पे चार लोग खड़े हैं। साइमन अपने कुत्ते को पकड़े हुए, ववाचन बतख पकड़े और वही दो ताश खेलने वाले, एक सफेद और एक काले चोगे में, जो फरिश्ता और शैतान को दिखाता है। ना जाने किसका किस नाव में जाना लिखा है। और कहानी यहीं खत्म हो जाती है। अब कहानी के कुछ अहम पहलू को समझते हैं। इंसान मरने के पहले तक तो अपने लिए बहुत कुछ करता है, लेकिन मरने के बाद ये भौतिक चीजें उसके किसी काम नहीं आती। जैसे ववाचन के नोटबंदी से पहले के रुपए उसके अंतिम संस्कार में कोई काम नहीं लगे। जीते जी हम खुद को बहुत अहम समझते हैं, लेकिन मरने के बाद सब धरा का धरा रह जाता है। जैसे पड़ोसी उसके मरने के पीछे कहानी बना रहे हैं, उसकी मौत को साजिश और खून का नाम दे रहे हैं जो कि उसके परिवार ने की है। कैसे उसकी पत्नी पिनम्मा किसी के भी अंदर आते ही जोर जोर से रोने लगती, लेकिन दुख इंसान लोगों के सामने नहीं, अकेले में जाहिर करता है।
अब उसकी बहू को देख लो, जिसे इस बात की ज्यादा पड़ी है कि उसके मायके वाले सूना गला देखेंगे तो क्या सोचेंगे। बेटी निशा जो अपने बॉयफ्रेंड से गले मिली तो उसकी नीयत बिगड़ गई, जो ये दिखाता है कि कैसे लोगों के नाजुक समय का फायदा उठाया जाता है। डॉक्टर या नर्स कोई भी रात में उसे देखने नहीं आना चाहता, वो अपनी जिम्मेदारियों को एक दूसरे पर डाल देते हैं। फादर अपनी जासूसी ज्ञान को यहाँ लगाने में तुला हुआ है। उसे बुलाने आए दोनों आदमियों में उसकी रुचि उसकी बातों में ज्यादा थी, जो इस मौत को कत्ल बता रहा है। अब इधर कॉफिन वाले को भी मौका मिल गया और एक पक्के सेल्समैन की तरह अपना सामान भी बिकवा लिया और उस गरीब को लूट लिया। उसके घर पे लोग भीड़ कर तमाशा देख रहे हैं। ये सब एक सर्कस की तरह ववाचन के मृत शरीर के इर्द गिर्द हो रहा है। यही असलियत है जब हम मर जाते हैं तब की। मौत हमारे समाज की सच्चाई का आईना है। आदमी के मरते ही लोग नफा नुकसान सोचने लगते हैं। अब आते हैं कहानी के दूसरे पहलू पे। ववाचन का इतने समय बाद उसे शाम घर लौटना, बार बार उसे पिता के अंतिम संस्कार का याद आना, उसकी बातें करना, बाहर का अशांत मौसम मगर ववाचन का बिल्कुल शांत होना, उसका मन ही मन किसी से बातें करना, मरने से पहले उसे घर के दरवाजे पर नाचते हुए उसका पैर कभी दहलीज के इस पार कभी उस पार होना और जलती बुझती हुई ट्यूबलाइट दर्शाता है कि उसके प्राण जाने को है। शुरुआत से ही दो लोगों का उनके गांव आना और सही वक्त का इंतजार करते हुए ताश खेलना, बीच में ताश के पत्तों का बिखर जाना बताता है कि कैसे कोलाहल में भी सब व्यवस्थित हो जाता है। और अंत में साइमन और ववाचन का अंतिम संस्कार हो जाने के बाद उनके आत्मा के साथ किनारे पे इंतजार करना, जो दिखाता है कि वो उन्हें लेने आए हैं। एक नाव स्वर्ग और दूसरा नर्क जाएगी, पर यह बताना मुश्किल है कौन किस नाव पे सवार होगा।